बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम उबैद है और मैं Dahua Pakistan में प्रोडक्ट मैनेजर हूँ और एक बार फिर आपको सबको वेलकम करता हूँ इस रमज़ान सीरीज़ के वीक थ्री में, जिसका मकसद था कि आपको जो टॉपिक्स हम पढ़ाते हैं उनको एक दफ़ा रिवाइज़ भी करें और नई चीज़ें उसमें क्या ऐड ऑन हुई हैं 2023 में वो आपको गाइड करते जाएँ, ठीक है। तो ये जो रमज़ान सीरीज़ है इससे जो है ना आपको काफ़ी चीज़ें नई सीखने को भी मिलेंगी और साथ साथ हमने सोचा था कि रमज़ान में आपको इबादतों के साथ साथ जो है थोड़ा सा लर्निंग जो है वो एक्सपीरियंस भी दें, ठीक है। उसके बाद जब ईद के बाद हम आएंगे तो आपको पिक्टोरियल इनका करवाएंगे, जो नई नई चीज़ें आती जाएंगी उनकी कॉन्फ़िगरेशंस और रिजल्ट्स आपको साथ साथ वीडियोस में अपलोड करते जाएंगे, ठीक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि जो वन सीरीज़ के IP cameras हैं उसके अंदर क्या है और टू सीरीज़ के आईपी सीरीज़ में क्या अपडेट्स, क्या चेंजेस हैं, क्या फंक्शन features हैं। अगर कोई नया बंदा है जो कि आईपी कैमरा लगाना चाहता है और IP cameras कौन कौन से अवेलेबल हैं Dahua में, उसके ऊपर जो है ना बात करेंगे। सबसे पहले हम एंट्री सीरीज़ की बात करते हैं जो कि एंट्री लेवल के IP cameras हैं, मतलब कि आपने एक बेसिक आईपी का सोल्यूशन लगाना है तो आपको कौन कौन से ऑप्शन Dahua आपको प्रोवाइड करते हैं। आइए आज के सेशन का आगाज़ करते हैं। एंट्री सीरीज Dahua की जो IP cameras है उसमें सबसे पहले जो सीरीज आती है वो वन सीरीज आती है। याद रखें नेमिंग रूल में कोई भी Dahua का आप आईपी कैमरा देखते हैं और उसमें पहले में स्टार्ट में वन आ जाता है तो इसका मतलब ये एंट्री सीरीज है। एंट्री सीरीज मतलब कि बिल्कुल बेसिक IP cameras जो जहां से स्टार्टिंग हो रही है सीरीज, ये जो है प्राइस में भी थोड़े कम होते हैं और उसमें फंक्शन भी बेसिक सिर्फ होते हैं, ठीक है। इसमें दो तरह के मॉडल्स अवेलेबल हैं, वेरी फोकल लेंस भी अवेलेबल है, मोटराइज वाले जिनको कहते हैं हम, आप जो है कंट्रोल रूम में बैठ के ऑप्टिकल जूम भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें फिक्स लेंस जो कि नॉर्मली ज़्यादा यूज़ होते हैं मार्केट में, इनका आईपी शेयर के अंदर जो है सबसे ज़्यादा सेल होने वाले मॉडल्स हैं, उसमें जो है दो मेगापिक्सल और चार मेगापिक्सल के ऑप्शंस अवेलेबल हैं, ठीक है। मोटराइज लेंस में भी आपको अवेलेबल है और आपके पास फिक्स लेंस में भी अवेलेबल है, ठीक है। अब मॉडल्स कौन से हॉट हैं सबसे, आप देखते होंगे बारह तीस एस वन, ये मॉडल सबसे हॉट है इस वक्त मार्केट में। उसके बाद चौदह इकतीस S one dash S four, ठीक है। ये दो मॉडल्स बहुत हॉट थे, लेकिन इसके अलावा दो मॉडल्स और हमने ऐड किए हैं 2023 में, जिसमें बारह तीस S one dash A dash S five और एच एफ डब्ल्यू चौदह इकतीस S one dash A S four. ये बुलेट के अंदर जो है इसके अंदर बिल्ट इन माइक वाला कैमरा आ गया है और डूम के अंदर भी जो है ऑडियो वाले मॉडल जो है चौदह इकतीस T one dash S T one dash A dash S five और चौदह इकतीस T one dash A dash S four, ये दो नए मॉडल्स जो है हमने बुलेट और डूम में प्लास्टिक प्लस मेटल बॉडी में डाले हैं और इसी का मेटल बॉडी वाला भी आपके पास अवेलेबल होगा जो कि बारह तीस एस है। बारह तीस और बारह तीस एस वन में सिर्फ फर्क क्या है कि ये हंड्रेड परसेंट मेटल है और ये जो है इसका।
बारह तीस एस और बारह तीस एस वन में सिर्फ इतना सा फ़र्क है कि ये हंड्रेड परसेंट मेटल बॉडी है, सर्कुलर है इसका शेप, और इसका शेप जो है एंगुलर है, ठीक है। थोड़ा सा इसका शेप डिफरेंस है, और जो इसके अंदर जो बैक है वो जो है प्लास्टिक होती है और फ्रंट जो है मेटल होती है, ठीक है। तो मेटल प्लस जो है ये प्लास्टिक होता है और ये हंड्रेड परसेंट मेटल होता है, ठीक है। इसका जो डूम है वो भी हंड्रेड परसेंट मेटल होता है। इसका जो डूम है एस वन टी वन वाला, उसके अंदर प्लास्टिक प्लस मेटल होता है, दोनों ऑप्शन अवेलेबल होते हैं, ठीक है। उसके बाद एक और मॉडल जो है जो पाकिस्तान में कुछ अरसे के लिए आया था वो था एच डी बी डब्ल्यू बारह तीस ई डैश एस फाइव। इसमें और टोरेट डूम में क्या फ़र्क है कि आपका जो D B W naming rule में आ जाता है H D B, B is for vandal proof, यानी इसका जो ग्लास की रेटिंग है वो आई के टेन है, यानी हार्ड इम्पैक्ट ये रेजिस्ट कर सकता है। बीस जोल की एनर्जी से अगर आप इस पर रबड़ हैमर मारें तो ये नहीं टूटेगा, ठीक है। तो ये जो है एच डी बी डब्ल्यू है और एच डी डब्ल्यू जो है ये आपका टोरेंट डूम है, ठीक है। उसके बाद जो है आपके पास जो है दूसरा ऑप्शन जो है वो मेटल प्लस प्लास्टिक में है। इसका जो है विंडोज विंडो जो है डिफरेंट है और इसका जो बैकग्राउंड है वो I R का वो ब्लैक है। इसके अंदर रेड नज़र आती है, इसमें भी रेड नज़र आती है रात को। ये दोनों में ब्लैक है और जो है ये I R जो है वो बिल्कुल इनविजिबल टाइप होती है इसके अंदर, ठीक है। उसके अंदर एक और डूम भी है जो कि पाकिस्तान में अवेलेबल तो नहीं है, लेकिन अगर आप कोई मंगवाना चाहता है तो वो मंगवा सकता है, वो H D P W. H D P W का मतलब कि ये जो ग्लास है ये प्लास्टिक का है, ठीक है, ये फर्क है। डी बी आ जाएगा तो आई के टेन और डी पी आ जाएगा तो ये प्लास्टिक का आ जाएगा, ठीक है, ये फर्क है। इसके अलावा जो मॉडल्स हमारे पास जो है वो फ्यूचर में एक्सपेक्टेड है वो पंद्रह तीस, अठारह तीस, अठारह तीस और पंद्रह तीस पाँच मेगापिक्सल और आठ मेगापिक्सल के मेटल बॉडी में भी और प्लास्टिक बॉडी में दोनों में एक्सपेक्टेड है जो है, क्योंकि सीरीज हमारी कुछ अपडेट्स होनी है तो उसके अंदर जो है ना फिर ये आपको मॉडल्स पाकिस्तान में मिलेंगे, ठीक है। मोटराइज लेंस में जो है हमारे पास जो ऑप्शन है Z S, Z is for motorise naming rule के मुताबिक, और एस जो है वो एस डी कार्ड है, यानी इस कैमरे में एस डी कार्ड भी लग सकता है। बारह तीस T dash Z S dash S five और चौदह इकतीस T dash Z S dash S four, Z S motorised, और इसके अंदर डूम भी अवेलेबल है और बुलेट भी, लॉन्ग बुलेट भी अवेलेबल है, ठीक है। इसके अलावा जो है प्लास्टिक बॉडी में अगर बात करें, प्लास्टिक प्लस मेटल बॉडी में जो कि नई शेप है बारह तीस टी वन और चौदह इकतीस टी, चौदह तीस T one dash Z S, motorise lens है, बुलेट है, नई शेप में, ठीक है। उसके अलावा जो है इसके अंदर डूम भी अवेलेबल है, एच डी पी डब्ल्यू भी है और एच डी बी डब्ल्यू भी है। अभी मैंने आपको बताया एच डी बी मतलब है कि ये I R plus जो है ये आई के टेन है, और एच डी पी डब्ल्यू का मतलब है कि ये प्लास्टिक ग्लास है और जो है जो है इसका जो इसके अंदर भी I R मौजूद है, ठीक है। ये मोटराइज लेंस हो गए और ये फिक्स लेंस हो गए मॉडल्स, ठीक है।
अगर की features की बात करें, क्योंकि ये बेसिक सीरीज के मॉडल्स हैं, इसके अंदर जो सबसे अच्छी बात है कि आपके पास जो स्ट्रक्चर है वो फुल मेटल में भी अवेलेबल है और मेटल प्लस प्लास्टिक में भी अवेलेबल है। इसमें बुलेट है, डूम है, आई बॉल भी है, आई बॉल या टोरेट डूम, ठीक है। उसके बाद जो है इसके अंदर मतलब कि ज़ाहिर बात है जब आपके पास दोनों मॉडल अवेलेबल है, मेटल भी प्लास्टिक भी, और तीन तरह की शेप्स हैं, बुलेट, डूम और आई बॉल डूम, तो इसके अंदर यानी आपके पास मोर ऑप्शन है सिलेक्टिव, आप डिफरेंट जगहों पर डिफरेंट एप्लीकेशन के लिए डिफरेंट जो है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, तो रिच अपीयरेंस है इसकी, ठीक है। उसके बाद इमेज, जो बेसिक मॉडल्स में इमेज की क्वालिटी है वो बेहतर है बाकी जो हमारे नॉर्मल एनालॉग के कैमरा होते हैं, जो जिनको आपने एनालॉग से आईपी में शिफ्ट करना है और बजट का इशू है, तो आप ये वाली सीरीज के कैमरे लगा सकते हैं और इनकी परफॉर्मेंस एक नॉर्मल एनालॉग कैमरे से बहुत बेहतर होती है, ठीक है। रियल टाइम मॉनिटरिंग है, दो मेगापिक्सल और चार मेगापिक्सल जो है आपके जो कैमरे हैं वो ट्वेंटी फोर सेवन और रियल टाइम मॉनिटरिंग कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद कॉस्ट इफेक्टिव है, क्योंकि ये एनालॉग से जब आप आईपी में शिफ्ट करोगे तो आपका जो पहली सीरीज होगी जो कॉस्ट इफेक्टिव यानी मिनिमम जो आईपी में कैमरे मिलेंगे वो ये हैं। उसके बाद इसमें जो कंप्रेशन रखी गई है वो एच टू सिक्स फाइव और एच टू सिक्स फोर प्लस है स्मार्ट कोडेक के साथ, ठीक है। और जो है अब बहुत सारे ब्राउजर पे अब इसका प्लगइन की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली वीडियो चल जाती है। ये जो है इसकी डिटेल जो है आपके पास जो है जब आपके नए फर्मवेयर्स आते हैं तो उसके अंदर क्रोम के ऊपर आपको आप प्लगइन करने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। तो ये भी एक जो है फंक्शन इसके अंदर ऐड ऑन किया गया नए फर्मवेयर्स के अंदर, ठीक है। कहाँ कहाँ लगा सकते हैं, retail, leisure, building, banking and finance, जो एनालॉग से अपग्रेड हो रहे होते हैं और उनके पास बजट का इशू होता है, ठीक है। तो मतलब कि एनालॉग के सोल्यूशन को अपडेट करके एक्सटेंड करके आप जो है आईपी में कन्वर्ट कर सकते हैं और ये वाले मॉडल वन सीरीज के कैमराज आप लगा सकते हैं, ठीक है। नॉर्मली बैंकों में क्या होता है कि जो है ना बजट का बहुत सीरियस इशू होता है, क्योंकि हज़ारों ब्रांचें अपडेट होनी होती हैं, तो एनालॉग से आईपी में अपडेट करके आप जो है ये वाले कैमरे वन सीरीज के चूज कर सकते हैं। रिजल्ट भी अच्छा है और एनालॉग से आईपी में भी शिफ्ट हो जाता है कस्टमर, ठीक है। उसके बाद एक नई सीरीज जो है इसके अंदर हमने ऐड किया है बारह उनतालीस। पहले हमारे पाकिस्तान में जो है ना फुल कलर जो है ना मिनिमम फुल कलर बारह उनतालीस एस वन आता था, ठीक है। इसके साथ जो है इसका बुलेट जो है वो फुल मेटल बॉडी वाला, यानी सिर्फ बारह उनतालीस एस डैश एल ई डी ये मेटल बॉडी था। एस वन जो है वो प्लास्टिक प्लस मेटल बॉडी है, ठीक है। तो इसके अंदर जो है अब हमारे पास ऑडियो वाले मॉडल भी अवेलेबल हैं, बारह उनतालीस S one dash A dash L E D. L E D का मतलब है कि ये फुल कलर है, यानी इसमें वार्म लाइट दी हुई है, इसमें बीस से पच्चीस मीटर की वार्म लाइट जो है दी गई है और इसमें आईआर नहीं होती, ठीक हो गया। अब जो है इसके अंदर एक नया मॉडल हमने ऐड किया दो हज़ार तेईस में, जो कि इंशाल्लाह by mid of this month और एंड ऑफ दिस मंथ में आपको मार्केट में नजर आएगा, और वो है चार मेगापिक्सल फुल कलर, चौदह उनतालीस टी वन और चौदह उनतालीस एस वन।
इसके अंदर जो है प्लास्टिक प्लस मेटल प्लस और फुल मेटल बॉडी वाली भी हाउसिंग अवेलेबल है, ठीक है। फुल कलर है, मेटल प्लस प्लास्टिक है और मेटल हाउसिंग है, दोनों है। और जो मेटल प्लस प्लास्टिक वाली हाउसिंग है उसके अंदर जो अपर्चर साइज है वो 1.6 है और जो मेटल वाली है उसके ज़रा ज़रा जो अपर्चर है वो बड़ा रखा गया है। बड़ा अपर्चर का मतलब है कि लाइट ज़्यादा एक्सपोज हो सकती है उसके ऊपर सेंसर पे, और जो रिजल्ट है लो लाइट परफॉर्मेंस है उसकी वो बहुत बेहतर होगी बनिस्बत 1.6 अपर्चर वाले से। बारह उनतालीस एस वन जो है थोड़ा सस्ता होता है क्योंकि इसमें प्लास्टिक भी शामिल होते हैं, और जो फुल मेटल बॉडी होता है वो थोड़ा सा महंगा होता है, ठीक है। अब जो इसके अंदर जो है चौदह उनतालीस ऐड हुआ है और चार मेगापिक्सल फुल कलर, और इसका ऑडियो वाला मॉडल भी अवेलेबल कर दिया है। चौदह उनतालीस जो डूम है और बुलेट दोनों में जो है ना ऑडियो वाले डैश ए आ जाएगा, तो इसका मतलब है कि audio, LED is for full colour. जिस कैमरे में एलईडी आ जाए वो वार्म लाइट के साथ होता है, और जो एस वन है वो प्लास्टिक प्लस मेटल, और जो सिंपल एस होगा या सिंपल टी होगा वो जो है आपकी मेटल हाउसिंग है हंड्रेड परसेंट, और डैश ए का मतलब है कि आपका ऑडियो। और ये जो एस फोर एस फाइव दिया होता है ये जनरेशन होती है उसकी, कैमरे की जनरेशन। जैसे एस थ्री का मतलब generation three, S four generation four चल रही है इस वक्त, दो मेगापिक्सल की जनरेशन फाइव चल रही है और फोर मेगा की एस फोर यानी जनरेशन फोर चल रही है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं टू सीरीज की आईपी में। इसको भी हम अपग्रेड कर रहे हैं। जो हमारे मॉडल होते थे जो मार्केट में इस वक्त सबसे हॉट है, बाईस इकतीस, चौबीस इकतीस मोटराइज लेंस जूम के साथ होते हैं जो, उसके बाद फिक्स लेंस बाईस इकतीस टी वाला डैश ए एस, और उसके बाद बाईस बाईस तीस S dash S dash S two, ये मॉडल्स जो है चौबीस इकतीस डैश ए एस या चौबीस इकतीस S dash S dash S two, ये वाले जो मॉडल्स हैं ये अपग्रेड हो जाएंगे ए आई बेस सीरीज के अंदर, विज सेंस के अंदर, ठीक है। और जो मॉडल बाईस इकतीस था वो बाईस इकतालीस हो जाएगा, यानी बाईस इकतीस से बाईस इकतालीस, चौबीस इकतीस से चौबीस इकतालीस, पच्चीस इकतीस से पच्चीस इकतालीस, अट्ठाईस इकतीस से अट्ठाईस इकतालीस, ये मॉडल बन जाएंगे। बाकी सेम रहेगा। सिर्फ पांच मेगापिक्सल में टी वाली जो शेप है या आर वाली जो शेप है पांच मेगापिक्सल में, इसमें माइक नहीं है मोटराइज्ड वाले में। बाकी सारे कैमरों में मोटराइज्ड जो है, सॉरी मोटराइज्ड हो या फिर वो फिक्स लेंस हो, सब में built in mic built in डाल दिया। मतलब कि आपके पास एस ए एस हो या ना हो, जैसे ये ई डैश एस है, इसके अंदर ए नहीं आ रहा, लेकिन ये स्टिल बिल्ट इन माइक के साथ है, ठीक है। इसके अंदर ये मॉडल जो है ई डैश एस जो है डूम बुलेट जो है वो ऐड की है, और इसके अंदर एक नई जो फाइव मेगापिक्सल में पच्चीस इकतालीस T dash A S dash S two long bullet जो है वो हमने इसमें ऐड किया है, ठीक है। बाकी सेम मॉडल्स हैं, जैसे बाईस बाईस इकतीस होता था, चौबीस इकतीस होता था, वो बाईस इकतालीस, चौबीस इकतालीस, पच्चीस इकतालीस, अट्ठाईस इकतालीस, ये हो जाएंगे मॉडल। एच डी बी डब्ल्यू में भी सेम होगा। जेड ए एस, जेड का मतलब motorise, A for audio, S for आपका एस डी कार्ड, ठीक है। तो ये टू सीरीज भी अपडेट हो जाएगी, टू सीरीज की पूरी फैमिली, ठीक है।
इसके अंदर क्या क्या फंक्शन फीचर रखे गए हैं टू सीरीज विजसेंस में? एआई बेस्ड है, एसएमडी प्लस रखा गया है इसके अंदर, कैमरे के अंदर बिल्ट इन एसएमडी प्लस है, यानी अगर आप कोई नॉर्मल NVR जिसके अंदर एसएमडी सिर्फ सपोर्ट करता हो वो भी आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। उसके साथ मिला के आप जो है नंबर ऑफ चैनल बढ़ा सकते हैं। फॉर एग्जांपल इक्कीस जीरो चार आठ सोलह जो आई टू वाला था उसके अंदर जब आप जो है लगाएंगे इस कैमरे को तो आप नॉर्मली क्या होता था, नॉर्मल कैमरे को अगर कन्वर्ट करेंगे यानी वन सीरीज का कैमरा एसएमडी इनेबल करेंगे तो सिर्फ चार कैमरों पे ये इनेबल कर सकता था, ठीक है। अब क्या होगा, अगर आप ये वाला कैमरा लगाते हैं एआई बाय कैमरा करेंगे, यानी ये कैमरे का फंक्शन आप यूज करेंगे NVR के साथ, तो अब ये आठ कैमरे आपके जो है एआई बाय कैमरा हो सकते हैं उसी NVR पे, सेम NVR पे, ठीक है। इसी तरह पैरामीटर प्रोटेक्शन में NVR two dash I two में जो है ना अगर नॉर्मली यूज करते हैं, नॉर्मल कैमरा वन सीरीज वाला कैमरा यूज करेंगे तो एक चैनल पे पैरामीटर प्रोटेक्शन इनेबल होती है, ठीक है। तो पैरामीटर प्रोटेक्शन वाला कैमरा अगर विजसेंस वाला IPC टू ले लेंगे जिसमें पैरामीटर प्रोटेक्शन है, तो आप इसको चार कैमरों पे पैरामीटर प्रोटेक्शन इनेबल कर सकते हैं आई टू वाले NVR के साथ, ठीक है। या कोई भी ऐसा NVR जो पैरामीटर प्रोटेक्शन को सिर्फ सपोर्ट करता हो, यानी बाय बाय NVR नहीं, नॉर्मल भी हो सकता है वो NVR, लेकिन पैरामीटर प्रोटेक्शन वाला फंक्शन उसमें सपोर्टेड हो। जैसे कि बयालीस सोलह हमारा एक मॉडल आता था four K S two H dash L, उसके अंदर जो है ना बाय डिफॉल्ट जो है ना नॉर्मल कैमरे को पैरामीटर नहीं बना सकते, तो कैमरा जो है पैरामीटर वाला लगा सकते हैं और उसमें आठ कैमरे पैरामीटर प्रोटेक्शन वाले चल जाते हैं, ठीक है। उसके बाद इन सीरीज में जो है W D R one twenty D B available है, यानी cross lighting, challenging lighting, ambient lighting में जो है ये ऑटोमेटिक अपनी जो डब्ल्यू डी आर की सलाहियत है उसको यूज़ करते हुए जो है ना आपको एक ऑप्टिमाइज जो है वो इमेज देता है चैलेंजिंग लाइट में भी, ठीक है। इसके अंदर जो कोडेक यूज़ कर रहे हैं वो स्मार्ट एच टू सिक्स फाइव और smart H two six four plus जो है हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। हाई इनकोडिंग एफिशिएंसी है, फिफ्टी परसेंट बैंडविड्थ को रिड्यूस कर देता है, ठीक है। इसके अंदर जो है ना मॉडल्स के अंदर एस डी कार्ड अवेलेबल है, all model support S D cards, दो सौ छप्पन जी बी का मैक्सिमम एस डी कार्ड लगा सकते हैं। उसके बाद जो है ना एक फंक्शन होता है जिसमें अगर कैमरा और NVR का डिस्कनेक्ट हो जाए नेटवर्क तो ये ऑटोमेटिक एसडी कार्ड में रिकॉर्ड कर लेगा, और एसडी कार्ड जैसे ही नेटवर्क दोबारा बहाल होगा तो ये एसडी कार्ड वाली रिकॉर्डिंग ट्रांसफर हो जाएगी आपके NVR के अंदर। इस फंक्शन को कहते हैं एएनआर। ये तमाम आईपी कैमरों में जिनमें एसडी कार्ड सपोर्ट होता है Dahua का, उसके अंदर ये सारा फंक्शन एएनआर का फंक्शन जो है वो बाय डिफॉल्ट जो है वो डाला गया है, इसको मेंशन नहीं किया जाता। और NVR साइड पे भी एएनआर का फंक्शन बाय डिफॉल्ट हर NVR में अवेलेबल है, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर जो है ना सिर्फ पांच मेगापिक्सल वेरीफोकल डूम और बुलेट जो है उसके अंदर जो है माइक नहीं है, बाकी सारी सीरीज के अंदर बिल्ट इन माइक अवेलेबल है।
और जो इसकी इनग्रेंस प्रोटेक्शन है वो I P sixty seven है और जो वेंडल प्रूफ प्रोटेक्शन है वो आई के टेन है। ये ऑप्शनल है, आई के टेन ऑप्शनल है। अगर आपको आई के टेन वाला मॉडल चाहिए तो आपको आ, सेल के दौरान पूछना पड़ेगा कि मुझे आई के टेन वाला मॉडल चाहिए, तो उसकी थोड़ी सी कॉस्ट जो है वो ऐड हो जाती है, ठीक है। नॉर्मली रूटीन में आई के टेन नहीं आएगा डूम उसके अंदर कैमरे के साथ, लेकिन अगर आपको चाहिए किसी टेंडर में मैच करना है स्पेसिफिकेशन को तो आप आई के टेन वाला भी मॉडल टू सीरीज में ले सकते हैं हमसे, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो है टू सीरीज में ही स्मार्ट ड्यूल एलिमिनेटर कैमरास भी आ गए हुए हैं, जो कि पाकिस्तान में इंशाल्लाह एच टू में हमारा प्लान है कि ये भी पाकिस्तान में नजर आएंगे। स्मार्ट ड्यूल एलिमिनेटर के जो कैमरे एनालॉग के हैं वो तो आ गए हैं, और जो आईपी के हैं उसके अंदर क्या मॉडल्स होंगे, बाईस उनचास, बाईस उनचास, चौबीस उनचास, पच्चीस उनचास, अट्ठाईस उनचास। ये I L model, I L मैंने आपको एनालॉग के अंदर बताया था, नेमिंग रूल के मुताबिक I L का मतलब है कि इसमें I R भी है और फुल कलर भी है, ठीक है। इसके अंदर अभी जो है फिक्स लेंस हम पहले रिलीज करेंगे, fix lens long bullet, short bullet, ठीक है। इसके अंदर जो है 30 मीटर I R और 30 मीटर फुल कलर वाला मॉडल अवेलेबल है, और जो टी मॉडल है जैसे ये मॉडल है इसके अंदर पचास साठ मीटर I R और 50 मीटर फुल कलर का मॉडल जो है वो अवेलेबल है, ठीक है। इसके अंदर जो है आप जो dual load dual light mode यानी mix and match mode A I function के ऊपर जो है वो फुल कलर चल जाए, और जब वो इवेंट ख़त्म हो जाए तो ये I R पे आ जाए। Hundred percent I R mode enable कर सकते हैं और hundred percent full colour mode भी आप इनेबल कर सकते हैं। और इसके अंदर भी A I function S M D plus और पैरामीटर प्रोटेक्शन है, जिससे आप फिल्टर आउट कर सकते हैं ह्यूमन और व्हीकल की मोशन को, या फिर रूल बेस्ड जो इवेंट आप बना सकते हैं जैसे इंट्रूजन डिटेक्शन या ट्रिप वायर, ठीक है। तो ये दो फंक्शन जो है ए आई के साथ अवेलेबल हैं। आप जो है इजीली जो है इस मोड को, एलिमिनेशन मोड को मोबाइल ऐप से भी कंट्रोल कर सकते हैं। आप मैनुअली भी जो है I R या फुल कलर किसी वक्त भी चेंज कर सकते हैं। और इसके तमाम मॉडल्स में जो है बिल्ट इन माइक जो है वो अवेलेबल है, ठीक है। स्मार्ट एलिमिनेटर में अगर आप देखें तो ये जो है ना नॉर्मली जो है आउटडोर की वीडियो है एक, जैसी मोशन हुई ह्यूमन डिटेक्शन हुआ तो ये ऑटोमेटिक फुल कलर इसकी ऑन हो गई, और जैसे ही इवेंट वापस जो है बंद होगा तो ये कुछ देर के अंदर वापस जो I R mode पे आ जाएगा। अब ये देखें, ये भी इंडोर की है, जैसे ही कोई मोशन हुई ये ऑटोमेटिक फुल कलर पे आ गया। जैसे ये इवेंट ट्रिगर के बाद ख़त्म होगा तो ये ऑटोमेटिक कुछ देर के बाद अपनी I R position पे दोबारा से वापस आ जाएगा। इसको कहते हैं स्मार्ट एलिमिनेशन मोड, ठीक है।
ये था आज का हमारा सेशन। उम्मीद करता हूँ कि आपके नॉलेज में इजाफा ज़रूर हुआ होगा। इन चीज़ों को यूटिलाइज़ करें, सीखें और इंशाल्लाह जब आपके पास होंगी ये चीज़ें तो आप इनके साथ प्ले अराउंड करके बहुत सारी एप्लीकेशंस में इनको यूटिलाइज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो thank you so much for joining. उम्मीद करता हूँ कि जो है आप ये वीडियोस एंजॉय कर रहे होंगे और सीख रहे होंगे इनसे, और जो है फीडबैक ज़रूर दिया करें। कमेंट बॉक्स में अगर कोई आपका सवाल है तो आप ड्रॉप कर दें, मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा आपको और एज सून एज पॉसिबल कोशिश करूँगा। तो ये फीडबैक ज़रूर दीजिएगा आज की वीडियो आपको कैसे लगी, और थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा इस वीडियो को। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और उसके बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस जो है वो टाइमली मिल जाएं और आप देख सकें और इंजॉय कर सकें। Thank you sir, thank you so much, जज़ाकल्लाह। दुआओं में याद रखिएगा और रमज़ान के जो दूसरे अशरे है इसको भी आप जो है अपनी दुआओं से और अपनी इबादतों से ज़रूर जो है महकाएं, रहमतें रहमतें और नेमतें जो है ज़रूर इसकी समेटें। Thank you so much, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़, गुड नाइट।